नमस्कार दोस्तो रादे रादे कैसे हैं आप सभी आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे स्वस्त होंगे आज मैं भी बहुत अच्छी हूँ एक तो यह फोन जब भी मैं करती हूं तभी तो मैं कह रही थी कि आज मैं भी बहुत खुश हूँ क्यो यह था कि बच्चे आं, अपनी पसंद का, हमारी पीव को क्या था, मैंने से पूच्छा मिनका, क्या बनाएं, क्या खाएं, कहरी कि ममा साग बना लो, क्योंकि पीव को साग और मखी की रोटी बहुत पसंद है, तो मैंका, बिटे, जनम दीन है ते रहा, ऐसे तो अच्छा नी पीर केनने लगी कि चलोको आप को जो मनकर है वो बना लो तो अब मैं उसकी चोइस को ध्यान मे रखते हुए जो उसे पसंद है एक तो यसे दाल मकятель पसंद है साग पसंद है तो साग मैं बनाऊंगी लेकिन मैं तो मैं पनीर डाल के पालक पनीर बनाऊंगी मतलग उसके साग भी साग रह जाएगा और पालक पनीर भी बन जाएगा तो उसके लिए यहां पर मने देखे भाइए है सबजी यह मेथि यह पालक और यह सरसो का साग यह सरसो है और यह है यहां पर दाल मखनी के लिए साबूत उड़द क्योंकि मेरे पास थेनी तो इसलिए मैंने यह जो उड़द है साबूत यह लगवाए और इन में थोड़ा मैं करूँगी राजमा मिक्स कोशिश करूँगी कि आज जो यह स्पेशल विलोग है सिर्फ मैं रेसिपीज के लिए ही करूँगी क्योंकि अगर मैं इसको वैसे बाकी उसमें एड़ करती हूँ तो वीडियो काफी लंबा हो जाता है तो मैंने सोचा मैंन का चली इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर देत हैं एक जिसमें कि मैं आपको completely रेसिपीज जैसे कि मैं बनाती हूँ वो शेयर कर पाऊं और दूसरा वो कि जिसमें मैं क्या बोलता है हम बड़े सेलिब्रेट करेंगे तो जी चली बस फिर बाते बहुत होगी टाइम बहुत कम है सब आएंगे वैसे तो मैंने आशु को भी बोला था मैंने का आजाओ पर मुझे पता नहीं किस टाइम आएगी किस टाइम नहीं तो जब तक मेरे जो काम है मैं वो कर लेती हूँ अभी तो पैर का खाने के बरतन है तो जब तक मैं थोड़ी बहुत से काम करती हूँ सबसे पहले मैं अपना कीचन समेटती हूँ उसके पाद फिर मैं करती हूँ बाकी सारे काम तो जी लग गए हैं काम पे सबसे पहले मैं रख रही हूँ पानी गरम होने के लिए क्योंकि जो साबुत उड़द हैं और उसमें जो मिक्स करने के लिए राजमा है उसे मैं भिगो के रखूँ गरम पानी में क्योंकि साथ के साथ ही खरीद के लाएते अगर सुबह के टाइम मेरे पास होते तो मैंने सुबह भीगो देती तो फूलने के लिए जो है इनके मैं गरम पानी कर रही हूं तो उसमें मैं इने आदा गंटा भीगो के रख दूँगी तो फूल जाएंगे उसके बाद उबलने के लिए रख दूँगी तो तब तक मैंने पानी करम करना है तब तक मैंने का ये कीचन के जो बरतन वगएरा है ये मैं कर लूँगी क्योंकि सुबह जो खाना वगएरा बनाया था फिर मार्किट चले गए थे फिर आके और थोड़े बहुत से काम किये तो बरतन रह गए थे तो बस मैंने का चलिए यहां पर आज पहले मैं कर लेती हूं अपने सारे काम बरतन हो गए हैं पूरे मतलब साफ हो गए हैं उसके बाद मैं एक बार अपने कीचन को साफ कर दूँगी और यह आदती हैं मेरी जितनी भी बार सिंक पे जाती हूं मैं उतनी ही बार इस गैस को साफ करती हूं क्यों करती हूं मुझे बही नहीं पता तो जी देखिए पानी उबल गया है हमारा और अब जो है मुझे भिगोनी है दाल तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी जो साबुत उड़द होते हैं वो मैंने लिये हैं मतलब सब के लिए मैं बना रही हूँ तो मैं अपना मेजरमेंट कर रही हूँ एक कटोरी साबुत उड़द और आदा कटोरी के लगबग राजमा लिया है यह बड़ा राजमा है मतलब जो रेड़ वाला राजमा होता है बड़ा आता है ना वो वाला है यह जल्दी फूल जाता है जो छोटा राजमा आता है वो जल्दी नहीं फूलता तो इनको धो के अच्छी तरीके से कूकर में डाल के जो पानी गरम हमने किया है उसमें हम इसको भिगो के रख देंगे आदे घंटे के लिए तो ये अच्छी तरीके से फूल जाएगा तो ये हो गया है हमारा काम अब साथ के साथ मैं भिगो दूँगी चावल क्योंकि मुझे चावल बनाने है चावल फंक्षन और पर कुछ होता है तो हम लोग बनाते ही है रुः के जनम दिन पर इसलिए नहीं बनाये थे उस दिन एक आदशी थी तो एक आदशी को चावल नहीं बनते तो देखे बस यहां पर जो चावल है उनको भी मैं दो तीन बार करके अच्छी तरीके से दोलूँगी चावल जो है यह साफी है हमारे मनलब साफ नहीं करने पड़ते मार्किट से लिए हुए है तो यह साफी है बिल्कुल और वैसे भी मनलब अब तो साफी आती है जादाता है चीज़े तो चावल भी मैंने भीगो दिये हैं अब जब तक चावल भीगे हुए है राजमा और दाल भीगे हुए है तब तक जो है यह मुझे जो पालक पनीर बनाना है उसके लिए मैं तयारी कर लेती हूँ तो यह सरसो वाला साग है उसको मैंने साफ कर लिया है एक पार्ट मैंने सरसो का साग लिया यानि कि एक गुच्छी सरसो का साग एक गुच्छी पालक का साग और आदी गुच्छी मैंने मेथी ली है और कुछ मुझे मिलानी नहीं तो मैं मिक्स करके यह बनाती है खली पालक मैंने इसलिए नहीं बनाया क्योंकि नुकसान देता है खली पालक तो देखे और जो साग है वो बनाने का तरीका अलग होता है और पालक पनीर बनाने का तरीका बिलकुल अलग होता है आज मैं आपके साथ वो शेयर कर रही हूँ जैसे मैं बनाती हूँ वैसा नहीं कि वही कैसे सभी का अपना अपना तरीका है ये मैं गारंटी आपको जरूर दे सकती हूँ कि जब आप एक बार इसको बनाएंगे तो आप होटल वाला जो बनाते हैं खतते हैं वो भूल जाएंगे रेस्टोरेंट वाला बनाना और खाना तो जो देखे इसको मैंने धो लिया है बहुत अच्छे तरीके से और अभी जो है मैंने पानी रख दिया था उबलने के लिए क्योंकि जो पालक है वो मुझे कूकर में उबालना नहीं है तो महाँ पे उस साइड भिगोने में मैंने बड़ा भिगोना लिया है उसमें मैंने पानी रख दिया था गरम होने के लिए जब तक मैंने पालक वगहरा दोया पानी जो है वो गरम हो गया था तो उसमें मैंने डाला है एक चमच नमक तो ये पालक मैं इसमें डाल रही हूँ पालक मतलब जितना भी साग मैंने लिया है वो इसको हम पानी में सिर्फ तब तक उबालेंगे जब तक एक उबाल नहीं आ जाता पानी में पानी मतलब गरम पूरा नहीं करा ता, मैंने हलका सा गरम करा था, तो जब तक एक बाल पानी में आएगा जो पालक है, वो हमारा सूफ्ट हो जाएगा, हमें पालक गलाना नहीं है, सिर्फ उसको सूफ्ट करना है, जिस्से की हम उसे बाद में पीच सकें, बाकी मैंने उसमें कुछ नहीं डाला है सिर्फ नमक डाला है थोड़ा सा पानी में और उसके बाद मैंने ये जो पालक है ये रख दिया है जब तक ये होते हैं इधर डाल भी उबलनी रख दी है मैंने जो साबुत उड़द हैं वो भी उबलनी मैंने रख दी है नमक डाल के और उधर पालक भी हमारा हो जाएगा तो ये देखे हलका-लक सा सोफ्ट होने लगा है और बस जब तक ये होगा पांस साथ मिन्ट होती हैं बस या एक उबाल आजाए पानी में इतना आपको इसको पकाना होता है तो जब तक मैं छोख कर लूँगी पालक पनीर और दाल मखनी दोनों के लिए ही मैं छोख साथ में ही तयार कर ली हूँ तो देखे जो हमारा पालक है वो काफी अच्छे से हो गया है और इसको मैं साथ के साथ निकाल दूँगी और ठंडे पानी से इसको धो दूँगी अभी क्योंकि ठंड है अगर गर्मी होती तो बरफ वाले पानी में इसको डालते हैं जिससे कि ये साथ के साथ ठंडा हो जाए और ये ज़्यादा मतलब ना पके जो पालक है उसमें कच्छा पनसा एक रहे तो जब तक वो ठंडा होता है मैं अपनी बाकी जो छोंक की तयारिया वो कर लेती हूँ यहाँ पे मैंने टमाटर ले लिये हैं दुनों का छोंक मैं साथ के साथ ही तयार कर रही हूँ लगाऊंगी अलग अलग लेकिन तयार साथ में कर रही हूँ तो छौउग के लिए मैंने टमाटर ली हैं लेसन पियाज लिए हैं अब बारी आ जती है साग को पीशने की तो यह हो गया है थंडा पालक जो है अमारा वो थंडा हो गया है इसको मैं अब ग्राइंडर में डाल के पीस लूँगी थोड़ा सा पानी आप चाहें तो डाल सकते हैं इधर चावलो का पानी भी मैं रख दूँगी तो पानी भी गरम हो जाएगा तो चारोई तरफ हाथ चलते रहते हैं तो देखिए बस यहां पर अभी जो है मैं अपना थोड़ा बोती दरदर सामान जो है क्योंकि मुझे सलेप भरा हुआ अच्छा नहीं लगता ना मेरे पर काम होता भरे हुए सलेप है तो यहां पर पहले जो टमाटर है मैं उनको पीस लूँगी टमाटर का मैं बनाऊंगी पेश्ट क्योंकि पालक में भी मुझे डालना है और उसके बाद जो दाल मखनी है उसमें भी यहां पर हमारा जो पालक है वो भी मैंने पीस लिया है यो देखे थोड़ा सा मैंने पानी इसमें डाला था ताकि पीसने में ये इजी हो जाए और ये धियान रखिए कि साग जो है हमारा पालक है वो बिल्कुल कच्छा है तो इसको हमें बाद में बहुत अच्छे से पकाना होगा यहाँ पर मैंने लिया है 200 गराम पनीर इसको मैं क्यूब्स में काट लूँगी और इसको मैंने पहले दो लिया था अभी मुझे जो है सबसे पहले हम करेंगे पनीर जो है तो यहाँ पर देखे तेल मैंने चड़ा दिया है कड़ाई में जब तक तेल गरम होता है तब तक मैं अपने जो लहसुन प्याज है उनको मैं बारिक बारिक चोप कर लूँगी पेश्ट मैं इसलिए नहीं बना रही हूं लेसुन प्याज का क्योंकि पेश्ट जब हम इस्तमाल करते हैं लेसुन प्याज का तो तेल बहुत ज़्यादा लगता है इसलिए तो मैं बस सिर्फ इसको बारिक बारिक चोप कर रही हूं ताकि तेल जो है वो कम लगे तेल गरम हो गया हमारा उसमें हमने डाल दिया है अपना पनीर और हलका गोर्डन ब्राउन सा जब यह हो जाएगा तब मैं इसको उतार लूँगी जादा भूनना नहीं है पनीर मैं जादा इसलिए नहीं डाल रही क्योंकि सब लोग पनीर साग के अंदर इतना नहीं खाते बच्चे साग साग खाते हैं कुछ पनीर पनीर खाते हैं तो देखे बहुत अच्छा सा कलर हमारे उसमें आ गया अब यहां पे जो है तेल के साथ मैं कर रही हूं बटर इस्तमाल क्योंकि बटर का जब इस्तमाल हम छौक में करते हैं तो उसका फ्लेवर उसका टेस्ट बहुत ही अलग हो जाता है खाने का तो बहुत अच्छा आता है तेल गरम हो गया सबसे पहले हिंग डाल दिया है धनिया डाल ला है जीरा डाल ला है उसके साथ मैंने डाल दिया है लैसुन और अदरक का पेस्ट तो लैसुन मैंने अदरक का पेस्ट जो ही रेडिमेंट है बाकी मैंने जो लैसुन प्याज है वो घर पे ही पीसी हुई है तो जब लैसुन अद्रक का पेश्ट भून जाएगा तब हम जो लैसुन और प्याज है वो भी डाल के भून देगे तो जब तक यह भून रही है मैं अपना थोड़ा सा और एक्ष्टा काम कर लेती हूं देनिया पाूडर मेरख खतम हो गयた तो मैं यहांपर साथ के साथ ही उसको पीस लोगी तो कुछ काम है जो साथ के साथ ही हो जाते हैं तो देखिये हमारी यह भून गया है सोरी मसाले नी लेसन प्याज जो है वो हमारी भून गई है अब हम इसमें डाल देंगे अपने जो बैसिक से मसाले होते हैं हलका सा गोर्वडन ब्राउम हमें इनको करना है ज्यादा नहीं भूनना है कि भई बिलकुल लाल पीला कर देना है हलका से गुलाब भी रखेंगे तो जलाना नहीं है मतलब कुलमिला के बात यह है तो देखे इधर हमारे चावलों का जो पानी है वो भी पग गया है अब इसमें मैं चावल डाल दूँगी और साथ में थोड़ी सी हल्दी डाल दूँगी सफेज चावल मैं नहीं बनाती कड़ी के साथ बनाती हूँ आप लोग पूछते हैं कि सफेज चावल आप क्यूं नहीं खाते हल्दी क्यूं डालते हो तो जी उसका कुछ मेरा अपने धर्म के परती कुछ है तो उस वज़े से मैं पीले चावल ही बनाती हूँ तो जी उदर देखे हमारा जो छोचोंक है वो भी हो गया उसमें मैंने हल्दी मिर्च और जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है वो और धनिया पावडर डाल के भून दिया है उसके बाद टमाटर का पेश्ट डाला है उपर से डाल दिया है नमक और जब यह देखे बहुत अच्छे से यह हमारा टमाटर का पेश्ट पक जाएगा तेल अलग होने लगेगा इसमें से यह बरतन को छोड़ने लगेगा तब जो है हम इसमें डाल लेंगे पनीर मैं पनीर पहले इसलिए डाल रही हूं ताकि जो मसाले है वो पनीर के अंदर अच्छे से चले जाएं क्योंकि पनीर हमने रोष्ट किया हुआ है थोड़ा सा मतलब फ्राई किया हुआ है तो उसके अंदर मसाला जाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा तो थोड़ा सा पानी डाल के मैंने पनीर पकने के लिए छोड़ दिया और देखे कलर कितना अच्छा आया है तो जब तेल अलग होने लगा है पनीर अच्छे से पक गया है तो हमने इसमें जो पालक का पेश्ट बनाया है वो हमने इसमें कर दिया है मिक्स और आप देख रहे होंगे कि मतलब कलर जो है पालक का बिल्कुल वही है आप मुझे पोछते हैं कि आपके पालक का कलर चेंज क्यों नहीं होता तो जी देखे इसका तो रीजन मुझे भी नहीं पता है कि क्या है लेकिन ऐसा ही रहता है काला नहीं होता है कहीं बार साग का रंग काला हो जाता है तो वो नहीं होता है तो यहाँ पे थोड़ा सा जितना आपको साग गाड़ा रखना है यह पालक गाड़ा रखना है यह पतला मांड है उसका इस्तमाल जो मैंने डाल उबाली है बतलो डाल मखनी के लिए जो डाल उबाली है उसकी तरी बनाने में करूंगी क्योंकि मैं जब डाल वगेरा उबालती हूं तो मैं उसमें पानी उतना ही डालती हूं जितना जरूरी होता है बाकि जो उपर की कमी रह जाती है मैं मांड से पूरी करती हूं तरी बनाने में तो चावल भी हमारे ने चुड़ गए हैं अब मुझे लगाना है दाल मकनी में तड़का तो जो पालक है वो मैं दूसरी गैस पे रख दूँगी क्योंकि अब उसको सिर्फ पकना है तो वो आराम से पकता रहेगा और उधर दूसरी गैस पे जो है वो मैं लगा दूँगी तड़का तो देखे बस यहां पे भी मेरा सेम वही है कि सरसो के तेल में मैंने थोड़ा सा बटर मिक्स किया है और जब वो अच्छे से पिंगल जाएगा तो मैं तड़का लगाँगी बीच बीच में हम पालक पनीर को भी घुमाते रहेंगे नहीं तो क्या होगा कि निच्चे लग जाएगा तो देखे डाल जो है हमारी गल बहुत अच्छे से गई है लेकिन वो गाड़ी हो रखी है तो यहाँ पर मैं उसमें मांट डाल दूँगी थोड़ा सा पतला मैं इसलिए रख रही हूँ क्योंकि अभी मुझे जब मैं इसमें तड़का लगाँगी तो मुझे इसे पकाना है तो पानी अच्छा होगा तो दाल पक जाएगी जलेगी नहीं इदर हमारा तेल गरम हो गया है उसमें डाल दिया है हींग साथ में गया है धनिया जीरा और मैं मित्थी दाना भी डालती ही हूँ और साथ में मैंने डाली है कसूरी मित्थी तो दाल मकनी जब मैं बनाती हूँ, उसके छौंग में मैं कसूरी मित्थी डालती हूँ उपर से चला गया है लेसुन अधरक पेश्ट, उसके बाद लेसुन प्याज गई है, जो बारिक बारिक मैंने चोप की है अगेन मैंने यहां पे पेश्ट नहीं बनाया है लेसुन प्याज का क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा वो लेता है और पकने में भी टाइम लगता है प्याज हमारी भुनगी है तो मसाले डाल दिया है सोरी धनिया पाउडर है लाल मिर्च पाउडर है और जो कश्मीरी लाल मिर्च है वो है हल्दी है उनके भुनने के पाद टमाटर डाल दिया है और साथ में ही जो है मैंने नमक डाल दिया है और साथ में मैंने यहां पे डाल ली है मलाई जो घर की दूद की मलाई होते है वो मैं यहां पे डाल रही हूँ और मलाई जो है ये डाल मखनी का जो टेश्ट है वो बहुत बढ़ा देती है अगर आपके पास घर की मलाई नहीं है तो मार्किट से आफ फ्रेश क्रीम लाके वो इसमें मिक्स कर सकते है तो देखे कितना अच्छा हमारा च्छोंक बनके हो गया है तैयार अब जो डाल हमने आटा लगा लूँगी तो आटे में मोहिन के लिए मैंने यहां पे रिफाइन डाला है थोड़ा सा और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी कसूरी मित्थी और थोड़ा सा मैं डाल लूँगी अजवाइन जिससे की जो और जो अजवाइन का और कसूरी मित्थी का जो टेश्ट आता है वो भी बहुत अच्छा आता है पूरियों में तो अब यहां पे हम लगा लेंगे एक सक्त मतलब जादा सोफ्ट नहीं करना ना जादा सक्त करना अटा लगा लेंगे हम और इसको रख दूँगी मैं थोड़ करते हैं उसका एक अलगी मजाता है तो देखे साग हमारा जो है पालक पनीर बनके हो गया है तयार कलर बिल्कुल भी इसका खराब नहीं हुआ कई बार हमें पालक का पता नहीं लगता कि वो पग गया है या नहीं तो तेल सा उपर आने लगता है इसके उपर तो उससे हमें आईडिया हो जाता है कि ये पग गया या आप ज़रा सा टेस्ट करके देख सकते हैं अगर कच्छा पन लग रहा है तो आप इसको थोड़ी देर और पकने दीजे तो अब मुझे लगाना है दुबारा तड़का, यहाँ पे मैंने लिया है देसी घी, उसमें मैंने डाला है हींग, दो साबुत लाल मिर्च थोड़ा सा उसमें मैंने डाला है जीरा और डाली है कश्मीरी लाल मिर्च जो इसको बहुत अच्छे से हम फ्राई करेंगे और जो यह तड़का फ्लेवर साग में लगेगा ना, वो मतलब होटल वाला ही आपको बिल्कुल टेस्ट देदागा, जब यह तड़का लगेगा इसके उपर उपर, तो यहाँ पे अब यह तेल, मतलब घी हमारा अच्छे से पग गया है, अब इसको हम इसमें करके और साथ के साथ इसको ढख देंगे ताकि जो इसका घी का स्मोकी फ्लेवर है, वो सारा साग के अंदर चला जाए, इधर हमारी दाल भी हो गई है, अच्छे से, क्योंकि यह दाल जो है, वो रखने के बाद और टाइट हो जाती है, करड़ी हो जाती है तो इसको मैंने थोड़ा सा लूज छोड़ा है उपर से हरा धनिया डाल के कर देंगे गार्निशिंग, बाकि यह जो मेरे पास फ्रेश क्रीम है, अमूल की इससे मैं करूँगी गार्निशिंग इसकी थोड़ी सी और थोड़ा सा मैं इसके उपर डाल लूँगी पनीर के उपर कर दिया है, क्रीम से और पनीर से थोड़ी सी गार्निशिंग कर दिया है अब बारी आ जाती है पूरिया बनाने की तो यहाँ पे देखे, मैंने बना दी है फुली फुली सारी मेरी पूरिया बनेंगी और मोईन डालने की वज़े से जो पूरिया है, वो कुरकुरी बनती है हाड नहीं होती, मतलब कुरकुरी होती है लेकिन हाड नहीं होती तो देखे, जी बस इस तरीके से ही मेरा जो सारा खाना है, वो तयार हो गया है और जब तक मैंने खाना बनाया, कोई नहीं आया था जब मैंने पूर्या बनानी शुरू करी तब आशुवर आगे थे तो मरलब ये था कि आने से पहले सब कि मैंने अपना काम निपटा लिया जो मेरा काम था, अब जो राय जाता है वो बाकी आगे की जिम्मेदारी राय जाती है जन्म दिन की तो जी देखिए पूरिया मेरी बनगी है पूसारी के सारी और अब मैं आपको दिखाते हूँ फाइनली अपनी सबजों की शकल तो ये है हमारी दाल मखनी और देखने में तो अच्छी लग रही है ये है पालक पनीर साथ में है चावल और उसके साथ में है पूरिया तो जी मै की फैमिली वाले दुबारा बोलेंगे आपको बनाने के लिए कि आप बनाईए और होटल का खाना तो वो बिलकुल भूले जाएंगे तो जी कैसी लगी मेरी कोशिश मुझे जरूर बताईए कमेंट करके वीडियो कैसा लगा जरूर बताईए तो जी बस मिलेंगे एक और नही वीडियो के साथ आप लोग अपना बहुत ध्यान रखें खुश रहें स्वस्तर रहें मिलते हैं जल्दी तब तक के लिए राधे राधे